Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the dreams bring back all the memories of everything we. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not.
Hey guys, this is Naina and welcome back to my channel. So guys, आज जिस प्रोडक्ट का मैं रिव्यू करने वाली हूँ उसके लिए मैं सुपर डुपर एक्साइटेड हूँ, क्योंकि हेयर स्टाइलिंग टूल्स में जो मेरा सबसे फेवरेट वाला प्रोडक्ट है वो यही है। सो थंबनेल में आपने देख ही लिया होगा कि आज मैं Hair curler का रिव्यू करने वाली हूँ। तो सबसे पहले अगर मैं अपने हेयर टाइप की बात करूँ तो मेरे जो हेयर्स हैं वो ना ही प्रॉपर स्ट्रेट है और ना ही प्रॉपर कर्ल। मेरा जो हेयर टाइप है वो है वेवी कर्ल टाइप, मीन्स आधे वो कर्ल रहते हैं और आधे स्ट्रेट। सो, ऐसा कुछ है मेरा हेयर टाइप। अपने लुक को ऑलवेज डिफरेंट करने के लिए मैं क्या करती हूँ कि हेयर कर्ल कराती हूँ बट डिफरेंट डिफरेंट वे में, जिससे ओवरऑल जो मेरा लुक है एट the end बहुत अच्छा बन जाता है एंड एक ब्यूटीफुल हेयर स्टाइल भी मुझे मिल जाती है। क्योंकि कर्ल हेयर मुझ पर सूट भी काफ़ी होते हैं, सो कोई भी फंक्शन होता है सो मैं अपने हेयर्स को कर्ल ही करा लेती हूँ, क्योंकि सबसे बड़ी ऑप्शन मेरे पास वही है एंड मेरे पर वो बहुत ज़्यादा सूट भी करते हैं। बट छोटे छोटे फंक्शंस के लिए भी हेयर कर्ल कराने के लिए या सैलून जाऊँ, मतलब ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया यार कि हर एक छोटे काम के लिए मैं सैलून भागूँ एंड वो लोग अच्छा खासा चार्ज भी कर लेते हैं, क्योंकि इसकी नीड मुझे ऑलवेज होती ही है। सो मैंने सोचा है क्यों ना मैं अपनी ही हेयर कर्लिंग रॉड ले लूँ। तो काफ़ी सोचने के बाद मैं फाइनल डिसीजन पर पहुंची एंड मैंने इसको ले लिया। जो है वो है Agaro insta hair curler and price इसका है nine ninety five rupees and मैंने इसको अमेज़ोन से लिया है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट के लिए अगर कोई बेस्ट साइट है तो वो अमेज़ोन ही है और, और हमेशा ही मैं इलेक्ट्रॉनिक जितने भी मेरे प्रोडक्ट होते हैं वो अमेज़ोन से ही लेती हूँ। मैंने इस वाले कर्लर को भी अमेज़ोन से ही मंगाया है। सो अब बात कर लेते हैं इसकी आउटर पैकेजिंग की। सो आउटर पैकेजिंग हमें इस टाइप के बॉक्स में मिलती है एंड अब बात कर लेते हैं इसकी इनर पैकेजिंग की। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ एंड उसके बाद आपको दिखाती हूँ। ओके, इनर पैकेजिंग में हमें मिल रहा है ये टेन एम एम का बैरल, जो कि आपको बिल्कुल मैगी टाइप कर्ल देने वाला है। आई I mean mean, अगर आपको बहुत ज़्यादा टाइट एंड थिन कर्ल चाहिए तो आप इस वाले कर्लर को ले सकते हैं। अमेजिंग कर्ल देता है ये, मतलब जितना थिन आपको चाहिए उतना आपको ये प्रोवाइड कर देगा, क्योंकि टेन एम एम बैरल है यार, तो आप समझ ही सकते हो कि कितना थिन देने वाला है ये कर्लर। एंड बैरल के जस्ट ऊपर ही इन्होंने ये टिप दे रखा है। ये जो है वो प्लास्टिक का है। इसका यूज़ कुछ इस टाइप है कि जब भी हम हेयर कर्ल करेंगे सो इसमें कोई होल्ड करने के लिए कुछ भी नहीं है हेयर को जिसमें हम कर्ल करें। सो सो अपनी जो फिंगर है वो हमें यहाँ होल्ड करनी है एंड हेयर्स को इस तरीके से पकड़े ही रहना है। सो इसलिए इन्होंने ये प्रोवाइड किया है, जो कि अच्छा सोचा इन्होंने कि इन्होंने ये दिए, वरना ये चाहते तो पूरा रॉड भी दे सकते थे और उससे क्या होता है कि बर्न होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते क्योंकि एक हॉट रॉड सीधा हम पकड़ नहीं सकते थे। सो काफ़ी अच्छा लगा मुझे इनका ये थॉट कि इन्होंने एक ऊपर टिप दे रखा है जिसको हम पकड़ सकें। सेफ्टी पर्पज़ से इन्होंने इसको दिया है। सो, इस प्रोडक्ट की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि इसका जो बैरल है वो सेरेमिक कोटेड है एंड सेरेमिक कोटेड होने से ये बेनिफिट होता है कि जो हमारे हेयर हैं अगर हम इस पर अप्लाई करते हैं तो ये बर्न कम करेगा हमारे हेयर को, जिससे कि हमारे हेयर जो है वो डैमेज होने से बचेंगे। वरना अक्सर आपने देखा ही होगा कि जब भी आप हेयर कर्ल कराते हो तो बालों से ना एक स्मोक टाइप का निकलता है एंड वो बर्न भी हो जाते हैं। आपने देखा होगा कि स्मेल भी आती है, तो वो तभी होता है जब हमारे हेयर्स जो है वो बर्न होते हैं। बट इस वाले प्रोडक्ट को यूज़ करने से हमारे हेयर्स जो बर्न होने के चांसेस हैं वो फिफ्टी परसेंट कम हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि ये प्रोडक्ट हमें हंड्रेड परसेंट गारंटी देता है कि इसका यूज़ करने से हेयर्स जो है वो बिल्कुल भी नहीं जलेंगे। फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि इससे जलें। जलें क्या, ऑब्वियसली जलते ही हैं, क्योंकि कोई भी हीटिंग प्रोडक्ट अगर हम यूज़ करते हैं तो जाहिर सी बात है हेयर है वो तो जलने ही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना आपकी इसका सेरेमिक कोटेड है तो इससे हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। बहुत ज़्यादा नहीं, बट फिफ्टी परसेंट आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। बट केयर करनी ही है कोई भी हीटिंग प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद अपने हेयर्स की, बल्कि डबल केयर करनी है क्योंकि हेयर बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं हीट प्रोडक्ट यूज़ करने से। एंड जितने भी हेयर्स डैमेज हुए होते हैं उनको रिपेयर करने के लिए उनकी डबल केयर करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। तो मेक श्योर जब भी आप ऐसे कोई प्रोडक्ट्स का अपने हेयर्स पर यूज़ करें तो उनकी केयर ज़रूर करें। ओके, सो फिर से आ जाते हैं प्रोडक्ट की खूबियों पर। सो, सबसे अच्छी बात मुझे इस प्रोडक्ट की एक और लगी, वो ये कि इसका जो कॉर्ड है वो थ्री सिक्सटी एंगल रोटेट होता है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है क्योंकि इसके रोटेट होने का एक फ़ायदा ये है कि जो लोग भी बिगनर्स हैं वो इस प्रोडक्ट का बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। एंड ऑल्सो ये जो प्रोडक्ट है टोंगल एंड ट्विस्टेड फ्री है, सो बिल्कुल आराम से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। कोई भी मतलब इसके यूज़ इसके यूज़ करते टाइम आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। अगर आप खुद से भी अपने हेयर्स पर इसे अप्लाई कर रहे हैं सो तब भी आपको कोई इशू नहीं होने वाला, आप बहुत ईजिली अपने हेयर्स को कर्ल कर पाएंगे। मैं भी अपने हेयर्स को खुद ही करती हूँ और आगे वीडियो में आप डेमो देख ही लोगे कि किस तरीके से करती हूँ बिना किसी इशू क्रिएट किए। सो, इस प्रोडक्ट की हेल्प से आप खुद से ही अपने हेयर्स को कर्ल कर सकते हैं, जो कि इसकी सबसे अमेजिंग बात यही है। एंड बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड है, तो अगर आप यहाँ भी कर रहे हैं एंड यहाँ भी कर रहे हैं तो कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। तो आपको बिल्कुल भी हैंड में पेन नहीं होगा इसको यूज़ करते टाइम। सो आप ईजिली पूरे हेयर्स पर आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। पावर ऑन ऑफ को जानने के लिए इसमें एक एल ई डी इंडिकेटर दिया है जो कि ऑन ऑफ होता है, जिससे कि आपको पता लग सके कि ये प्रोडक्ट कब ऑन है एंड कब ऑफ है। यहाँ पे एक रेड कलर का इंडिकेटर है, वो ऑन हो जाएगा। जब आप इसकी प्लगिंग करेंगे तो ये जो रेड इंडिकेटर है वो ऑन हो जाएगा, जिससे आपको पता लग जाएगा प्रोडक्ट जो है वो ऑन हो चुका है एंड हीटिंग प्रोसेस पर है। मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो उसका वन एटी डिग्री सेल्सियस तक है। सो आपको बहुत थिन एंड टाइट कर्ल चाहिए सो आप डेफिनेटली इस प्रोडक्ट को ले सकते हैं। हंड्रेड परसेंट आपको इसके अच्छे ही रिजल्ट देखने को मिलेंगे। एंड ब्रांड मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि इसका जो ब्रांड है वो है Agaro. एंड मॉडल मैंने आपको पहले ही बता दिया था, अगर नहीं तो मैं अभी दोबारा बता देती हूँ कि इसका मॉडल नंबर जो है वो है H C eight zero zero one and twenty five watt का प्रोडक्ट है। सो, अब बढ़ते हैं प्रोडक्ट डेमो की ओर। मैंने भी हेयर्स पर अप्लाई कर लिया हीट प्रोटेक्टर, जिससे कि मेरे हेयर्स जो हैं वो बर्न कम हो। एंड अगर आप भी यूज़ करते हैं कभी भी अपने हेयर्स पर हीटिंग प्रोडक्ट, सो ध्यान रहे सो ध्यान रहे कि अपने हेयर्स पर एक हीट प्रोटेक्टर लगाना नहीं भूलें। मैं भी कर लिया है इसे ऑन एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक इंडिकेटर है जो कि ऑन हो गया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। सो, मुझे अब एक एक स्टेप लेते जाना है एंड हो जाएंगे कल बहुत ही ईजी वे में। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आपको हीट लगने लगेगी, सो तभी आप अप्लाई करिए हेयर्स पर। बहुत अच्छे से यूज़ करना आप इसको, वरना कहीं पर भी लग सकता है ये रॉड। जब भी आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी है तो आप यहीं से इसको ऑन ऑफ करते रहिए, क्योंकि मैं भी ऐसा ही करती हूँ। जब मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा ये गर्म हो गई है तो मैं इसे ऑफ कर देती हूँ। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ता है, बहुत कम टाइम में ही यार कर्ल कर देता है ये हमारे हेयर को। एंड उसके बाद आप सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर लीजिए एंड हो गया। ये टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितने टाइट या थिन कर्ल करना चाहते हो। एंड लास्ट में क्योंकि ये रह गया है तो सारे हेयर्स को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना आप बालों का सेक्शन कम लेंगे उतना ही आपको कर्ल थिन मिलेगा। अब बारी है इस साइड की एंड ये साइड जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, क्योंकि मैंने हाफ हाफ किए हैं, वरना अगर मैं इस यहाँ से भी करती तो आप देख सकते थे, बट मुझे इतना ही करना था। सो, सो, ये है कर्ल साइड एंड ये है स्ट्रेट साइड। आप देख सकते हो और कितना प्यारा कर्ल देता है ये कर्लर, है ना। नाइन नाइन्टी फाइव रुपीज़ में और क्या लोगे, एक सेरेमिक बैरल मिल रहा है और क्या ही लोगे। मतलब मुझे नहीं लगता कि इससे जो है वो हेयर्स बहुत ज़्यादा बर्न होते हैं एंड बहुत अच्छा, मुझे तो हमेशा ही अच्छा रिजल्ट मिलता है एंड एंड काफ़ी ट्रेंड हो गई हूँ मैं इसको <laughs> यूज़ करने में। सो, या अब मैं कर लेती हूँ इस साइड और उसके बाद आपको दिखाती हूँ। अपने फेस के कांटेक्ट से इस कर्लर को दूर रखना जिससे कि आपके फेस पर ना लगे। एंड देख सकते हो आप कितने प्यारे कर्ल हो रहे हैं। क्योंकि मेरे हेयर्स जो हैं वो कटे हुए हैं, सो ये कहीं से ज़्यादा बड़े हैं, कहीं से बहुत ज़्यादा छोटे हैं। कंप्लीट हो गए मेरे सारे हेयर्स और आपने देखा ना कि कितने कम टाइम में इसने कर दिया। मतलब यार अगर मैं क्या ही कहूँ मैं इस Hair curler की, मुझे ये Hair curler ना बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब अच्छे से काम करता है ये, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। सो बहुत अच्छे से हम इससे हेयर कर्ल कर पाते हैं ना। आपने देख ही लिया यार कि मैंने अपने सारे हेयर जो है वो कर्ल कर लिए हैं एंड मुझे काफ़ी पसंद है कर्ल हेयर। सो अगर आपको भी बहुत ज़्यादा कर्लिंग हेयर पसंद है तो आप इस वाले रॉड को ज़रूर ले सकते हैं। प्रोडक्ट का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, सो आप वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हैं। सो गाइस ये था आज का वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा। If yes तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।